आज के वक्त दुनिया के अधिकतर लोगों की सबसे बड़ी समस्या यही है कि वो hand to mouth रहते हुए अपनी पूरी जिंदगी निकाल देते हैं और उनके पास retirement के वक्त कुछ होता ही नहीं है टोनी रॉबिंस इस बात से लंबे वक्त से परिशान भी थे और यही वज़ा थी कि उन्होंने चार साल तक रिशर्च करके Money, Master the Game नाम की एक शांदार किताब लिखी थी जिसने लाखों लोगों की जिंदगी को बदल दिया उन्होंने इस किताब को लिखने के पहले दुनिया के कई अमीर लोगों से बात की थी और आज मैं आपको उनकी इस किताब से यही साथ कदम बहुती सीधे तरीके से बहुती शार्ट में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ जो कि आपको Money के Game में Master होना सिखा देंगे और मुझे यकीन है अगर आप इन बातों को समझ लेते हैं तो आने वाले कुछ साल आपकी पूरी जिंदगी को बदल देंगे बात करें अमीर हुने की इन स्टैप यह तो इसमें पहला स्टैप या कदम है खुद को इन्वेस्टमेंट के लिए तैयार करना अधिकतर लोगों की प्राबलम यह होती है कि वो अपनी पूरी लाइफ खुद को इन्वेस्टमेंट के लिए तैयार ही नहीं कर पाते वो हमेशा ही कोई ना कोई बहाना बनाते हैं जिसकी वज़े से वो कभी भी इन्वेस्टमेंट कर ही नहीं पाते टोनी रॉबिंस अपनी किताब में कहते हैं कि आपको सबसे पहले अपनी इंकम का 20% पैसा बचाने की आदत डालना चाहिए और उस पैसे को हर महीने इन्वेस्ट भी करते रहना चाहिए क्योंकि यही फाइनेंशल फ्रीडम का पहला कदम है अमीर होने यह फाइनेंशल फ्रीडम को हासिल करने के लिए दूसरा जुरूरी कदम है इस मनी गेम के रूल्स को समझना और फिर उसमें कदम रखना जैसा कि टोनी रॉबिंस कहते हैं कि मनी एक गेम है और आप किसी भी गेम में तभी जीत सकने हैं जब आप उस गेम के नियमों को उसकी पावर्स को उसकी कमजोरियों को और उसके लूप होल्स को समझते हों मतलब सबसे पहले आपको इन्वेस्टमेंट के नियमों को समझना होगा और उसके बाद ही आपको इन्वेस्टमेंट करने के लिए प्लान बनाएं उस investment को करने के पहले उसके बारे में सीख जिरूर लीजिए Tony Robbins कहते हैं कि money का game कुछ तरीके से बना हुआ है जिसमें आपके जीतने के chances कम होते हैं और दूसरी तरफ इस game को समझने वालों के जीतने के chances हमेशा ही बहुत जादा होते हैं यही वज़ा है कि कुछ लोग हमेशा गरीब होते रहते हैं और कुछ हमेशा ही ज़्यादा अमीर होते जाते हैं इस game को जीतने के लिए आपको सबसे पहले numbers को समझना होगा आप जितनी ज़्यादा अच्छी तरीके से numbers को समझ लेंगे आपके लिए money के game को जीतना उतना ही ज़्यादा आसान हो जाएगा जब आप numbers को देखेंगे तो आप पाएंगे कि आप बहुत सारे ऐसे खर्च कर रहे हैं जहां पर आप अपने पैसे को बचा सकते हैं और वो पैसे बचा कर आप उसे invest कर सकते हैं यहां मुद्दा सिर्फ numbers का है अगर आप numbers को समझ लेतने हैं तो आप के लिए investing के game को समझना और जीतना भी आसान हो जाएगा और यही अमीर होने का या financial freedom हासिल करने का तीचरा नियम है money के game को जीतने के लिए जो चाहता नियम है वो यह है कि आपको अपने assets को सही तरीके से divide करना है और उस planning के साथ ही investment करना है इस investment में आपको basically दो हिस्से कर दिना चाहिए जिसमें एक safety या security investment होना चाहिए जो कि return भले ही कम दे लेकिन आपको safety जरूर दे दे दुश्रा हिस्सा होना चाहिए growth का जिसमें risk थोड़ा ज़्यादा हो सकता है लेकिन return भी उतना ही ज़्यादा होता है आम दोर पर इस तरीके का risk और reward आपको share market के investment में मिल जाता है तो आपको करना यह है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा कमाने की कोशिश करिए numbers के game को समझ कर अपने खर्चों को कम करने की कोशिश करिए ज़्यादा से ज़्यादा पैसे अपने safety net और risk growth में investment करते रहिए और खुद को financial freedom की तरफ लेकर जाईए money game में जीतने के लिए जो पांचवाण यह है वो है एक ऐसा income plan बनाईए जो कि आपको जिन्दगी भर income दे सके टोनी रॉविंज कहते हैं कि आपको अगर financial freedom को हासिल करना है तो आपको एक ऐसा income plan बनाना होगा जो आपको पूरी जिन्दगी पैसे देता रहे वो तो ये भी कहते हैं कि आपका investment सिर्फ आपके काम नहीं आना चाहिए बलकि ये ऐसा होना चाहिए जो आपके बच्चे उनके बच्चे और उनके बच्चों के बच्चों के भी काम आए जब आप इस तरीके का income plan बना लेंगे तो आपको पैसे की कभी कमी नहीं होगी अब सवाल आता है कि ये income plan बनाना कैसे है तो उसके लिए आपको study करना होगी आप उन लोगों को देखिए जो इस तरीके के plan बना कर अपनी life को enjoy कर रहे हैं और आप उनको model करिए उनको follow करिए उनकी नकल करिए और आपको भी ये सफलता मिल जाएगी ध्यान रखिए अगर दोशरे लोग किसी खास model को इस्तमाल करके सफल हुए हैं तो आप भी उस model को समझने की कोशिश करिए आप उस game को छोटे investment के साथ खेलिए और जीतने की कोशिश करिए अगर आप थोड़े वक्त के लिए इसमें fail होते हैं तो भी निराश होने की जगा इसे समझे और फिर से जीतने की कोशिश करिए अगर आप सीश्ते रहते हैं और इस game से बाहर नहीं निकलते तो आप अपने लिए lifetime income plan बनाने में कामियाब हो जाएंगे जो कि आपको गरीबी से बाहर निकाल कर आपके पूरे family tree को बदल देगा अमीर होने के लिए खुद को गरीबी से बाहर निकालने के लिए टूनी रॉबिन जो छटी बात बताते हैं वो है खुद को smart बना कर invest करना उनका कहना है कि invest तो बहुत से लोग करते हैं लेकिन 0.01 प्रतिशत लोग ऐसे होते हैं जो कि इस game के top खिलाडी हैं और अगर आपको top पर पहुँचना है तो आपको भी उनी खिलाडियों की तरह इस game को खेलना होगा अब आप सवाल करेंगे कि आप उन top के खिलाडियों की तरह कैसे खिलेंगे अभी तो आप इस field में कुछ जानते भी नहीं तो इसका जवाब ये है कि आपको ये game सीखना होगा देखे आपको समझना होगा कि दुनिया का कोई भी महान खिलाडी अपने game को माके पेट से सीख कर नहीं आता वो खिलाडी उस खेल को सीखना शुरू करता है पहले उस खेल के नियम समझता है एक गुरू से खेल को सीखता है और उस खेल को खेलने के लिए मैदान में उतरता है प्रैक्टिस करता है और करता रहता है अपने खेल के शुरुआती दिनों में वो महान खिलाडी सफल भी होता है और फेल भी होता है लेकिन वो खिलाडी अपने गेम को बहतर करते रहता है प्रैक्टिस करते रहता है और फिर एक वक्त आता है जब उसका खेल उसका नाम दुनिया के बहतरीन खिलाडियों में शामिल हो जाता है वो खिलाडी ऐसा इस ले कर पाया क्योंकि उसने अपने गेम को सीखा सीखते रहा और प्रैक्टिस करते रहा मनी के गेम में मास्टर होने के लिए आपको यही नियम अपनाना होगा आपको भी इस गेम को सीखना होगा सीखते रहना होगा और इस गेम को खेलना भी होगा अच्छी बात यह है कि आज के वक्त आपके पास internet free है जो कि आपको दुनिया भर के experts की अलग-अलग research, अलग-अलग वीडियो, अलग-अलग जानकारी आपके mobile पर लाकर रख देता है तो आपको सीखने के लिए ना ही कोई बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करने की जरूरत है, ना ही किसी और तरीके से परिशान होने की, बस आपके लिए जरूरत है तो share या stocks में investment के game को expert से सीखने की और फिर इसे खेलने की, अगर आप ये कर लेते हैं तो कुछ सालों में compounding की power के साथ आपके पैसे बढ़ते चले जाएंगे और आप अपना नाम अमीरों की लिष्ट में लेकर आ जाएंगे, अब हम बात करते हैं मनी के game में master होने के साथवे नियम की, तो ये नियम है इस game को खेलना, जीतना, अपनी life को enjoy करना और share करना, जैसा कि हमने पहले नियम में ह बात करी थी, दुनिया के अधिकतर लोग पैसे के game में इतली हर जाते हैं, क्योंकि वो इस game को खेलते ही नहीं हैं, और यकीन जानिए, ये game ऐसा है जिसमें आपने खेला, तो शायद आप जीत चेकने हैं, लेकिन नहीं खेला तो आपकी हर निश्चित होती है, इतली टोनी आपको ये game खेलना जरूर चाहिए, और इस game को खेलने के लिए पहले आपको इसे सीखना होगा, नंबर की game को समझना होगा, अपने investment को safety और risk में divide करके invest करना होगा, और फिर risk से growth लेने के लिए वैसे invest करना होगा, जैसे दुनिया के चंद अमीर लोग invest करते हैं, और इस ब company के stock या share में invest करते हैं, तो आप उस company का एक छोटा सा हिस्सा खरीतने हैं, और जो वो company grow करती है, तो आपका पैसा भी उसी तेजी से grow होता है, और आपको अमीर बनाता है, मैंने दो साल पहले इस किताब को पढ़ा था, इन नियमो को अपनी life का हिस्सा बनाया था, और तब स है, एक बात और जिरूरी है, अगर आपको stock में या share market में invest करना है, या trading करना है, तो उसके लिए आपको एक demate account की चाहिए,